भारत के हर एक घर में सुबह शाम ईश्वर स्तुति की जाती है और हनुमान स्तुति का भी इसमें प्रचलन है। तो आरती की जय हनुमान लला की, दुष्ट दलन रघुनाथ कला की, ये पंक्तियाँ अक्सर गाई जाती हैं, सुनाई जाती हैं घरों में। क्या हमने कभी ये जानने की कोशिश की है कि ये पंक्तियाँ किसके द्वारा रची गई हैं? तो आज का ये वीडियो बेहद खास है दोस्तों। नमस्कार, मेरा नाम है सुभाष और आप देख रहे हैं Hindi sahitya warta. जो पंक्तियाँ मैंने अभी आपके बीच में कही ये हैं रामानंद जी की, और रामानंद को ही भक्ति का प्रवर्तक माना जाता है। कहा जाता है कि भक्ति द्राविड़ी उपजी लाए रामानंद। हालांकि हमने भक्ति के बारे में पूरे discuss कर लिया था जब हम भक्ति काल के बारे में पढ़ रहे थे कि कैसे भक्ति का आविर्भाव हुआ, दक्षिण में हुआ है, ठीक है। और जो आपके आलवार थे, संत थे, उन्होंने क्या है, भक्ति का प्रवर्तन किया है, है ना। और कई बार इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाता है कि जो भक्ति काव्य जो रचा गया था या जिसका प्रारंभ किया गया था वो किन्होंने किया था, जो निम्न वर्ग के लोग थे उनके द्वारा भक्ति आंदोलन चलाया गया था। ये भी महत्वपूर्ण चीज़ है। और आज हम राम काव्य जो सगुण भक्ति है उसको पढ़ेंगे। इससे पहले हमने देखी सूफी प्रेमाख्यानक काव्य और निर्गुण संत काव्य धारा के जो प्रमुख कवि थे उनके बारे में discuss कर लिया है। अगर आपने अभी तक वो वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें चेक कर सकते हैं। इकाई दो के नाम से हमारा जो प्लेलिस्ट है वो बनी हुई है। देखिए आज के हम जो सगुण भक्ति के अंतर्गत राम काव्य है उसको पढ़ने जा रहे हैं। उससे पहले हम जो अपना पीछे हमने discuss किया था सूफी काव्य धारा के जो प्रमुख रचनाएं रचनाकार थे उनके बारे में, तो उसमें हम सबसे पहले आज देख लेते हैं जो पद्मावत है, पद्मावत के बारे में अन्य विद्वान क्या कहते हैं प्रमुख कथनों के बारे में, और उसके बाद हम पढ़ेंगे सगुण भक्ति के अंतर्गत राम काव्य को। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। यहाँ पर देखिए पद्मावत के जो प्रमुख कथन है पद्मावत के संबंध में वो मैंने रख दिए हैं। भक्तिकालीन कवियों के मूल्यांकन में आचार्य शुक्ल की प्राथमिकताओं का क्रम एकदम स्पष्ट है। तुलसी उनके विवेचन के केंद्र में है, पर जायसी कुछ ही ऊने पड़ते हैं, जबकि सूर की तुलना में उन्हें गौरव अधिक मिलता है। कबीर की प्रकृता के तो वे कायल हैं। तो देखिए ये बात आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के संबंध में किसने कही है? डॉक्टर रामस्वरूप चतुर्वेदी ने हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास में। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर ये वाली पंक्तियाँ इसलिए रखी गई हैं क्योंकि कई बार परीक्षा में इस तरीके से पूछा जाता है कि शुक्ल के संबंध में या जो भक्तिकाल के संबंध में आचार्य जो जितने भी हैं वो क्या कहते हैं। तो यहाँ पर रामस्वरूप चतुर्वेदी कहते हैं कि जो शुक्ल हैं उनके जो प्राथमिकताओं का क्रम है वो एकदम स्पष्ट है कि उन्होंने किसको पहला स्थान दिया है, किसको दूसरा दिया है या किसको कम तवज्जो दी है अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में। तो यहाँ पर देखिए उन्होंने सबसे ऊपर जो किसको रखा है, तुलसी को माना है। तुलसी को उन्होंने एक तरीके से केंद्र में रखा है, है ना। फिर जायसी कुछ ऊने पड़ते हैं, जबकि सूर की तुलना में उनको वो ज़्यादा महत्व देते हैं, और कबीर की प्रखरता के तो वे क्या थे, कायल थे। ठीक है, तो नेक्स्ट देखिए जायसी की अक्षकीर्ति का आधार पद्मावत है, जिसके पढ़ने से यह प्रकट हो जाता है कि जायसी का हृदय कैसा कोमल और प्रेम की पीर से भरा हुआ था। तो देखिए, ये जायसी की जो पद्मावत है उसके संबंध में कहते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी साहित्य के इतिहास में, और हिंदी साहित्य के इतिहास की रचना इन्होंने कब की थी? उन्नीस सौ उनतीस में। ठीक है, फिर देखिए, कवित्व एवं भावव्यंजना की दृष्टि से पद्मावत अत्यंत उच्च कोटि का काव्य है। तो ये बात कही है डॉक्टर नगेंद्र ने। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, संसार के महाकाव्य में शायद ही कहीं यथार्थ के ऐसे द्विखंडी रूप का चित्रण हुआ हो। तो ये बात भी कौन कहते हैं? डॉक्टर रामस्वरूप चतुर्वेदी कहते हैं, है ना। ये द्विखंडी रूप कौन कौन से देखिए, लोकवृत्त और ऐतिहासिक वृत्त। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, पद्मावत हिंदी में अपने ढंग की अकेली ट्रेजिक कृति है, ये कहा है विजयदेव नारायण शाही ने। तो ये थे जो प्रमुख कथन थे पद्मावत के बारे में। कई बार हो सकता है परीक्षा में पूछा जाए, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण रचना है पद्मावत। जैसे कि मैंने पहले भी कहा है कि जो चार प्रमुख कवि हैं भक्ति काल के अंतर्गत, जो दो आपके निर्गुण में आते हैं, दो आपके सगुण के अंतर्गत आते हैं, उनके बारे में अन्य विद्वान क्या कहते हैं वो पढ़ना ज़रूरी है, इसलिए मैंने यहाँ की प्रमुख पंक्तियाँ रख दी थी। अब हम पढ़ेंगे देखिए सगुण भक्ति काव्य, और इसके अंतर्गत जो राम भक्ति है वो हम discuss करने जा रहे हैं। राम भक्ति काव्य में जो प्रवर्तन किया था इसका, देखिए वो माना जाता है, इसका जो श्रेय दिया जाता है ये आचार्य रामानंद को प्राप्त है, और इन्हीं के शिष्यों ने ही राम के सगुण और निर्गुण रूप की उपासना के आधार पर राम भक्ति के को दो पृथक धाराओं, भावधाराओं के रूप में पल्लवित किया है। तो देखिए जो भी राम भक्ति का प्रवर्तन हुआ है उसका श्रेय किसको जाता है? आचार्य रामानंद को जाता है। रामानंद की जो दो प्रमुख रचनाएं हैं देखिए वो है, एक है श्री रामार्चन पद्धति और दूसरी है आपकी वैष्णव वैष्णव मताब्ज भास्कर। ठीक है, तो ये जो दो रचनाएं हैं ये इनकी प्रमुख कृतियां मानी जाती हैं। इसके अलावा कई बार परीक्षा में राम रक्षा स्तोत्र और योग चिंतामणि को भी पूछा जाता है। हालांकि ये एक तरीके से रद्दी मानी है किसने? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, लेकिन फिर भी इन्होंने अपने हिंदी साहित्य के इतिहास में इसका जिक्र किया हुआ है। तो राम रक्षा स्तोत्र और योग चिंतामणि भी किसकी रचनाएं हैं? ये रामानंद जी की रचनाएं हैं। और हिमाचल प्रदेश राज्य पात्रता परीक्षा में राम रक्षा स्तोत्र को पूछा गया था कि ये किसकी रचना है। ठीक है, श्री रामार्चन पद्धति और वैष्णव मताब्ज भास्कर ये तो हैं ही हैं, लेकिन राम रक्षा स्तोत्र और योग चिंतामणि को भी आपने याद रखना है कि ये रामानंद की प्रमुख कृतियां हैं। नेक्स्ट देखिए, निर्गुण राम भक्त कवियों में प्रमुख कबीरदास जी हैं, तो सगुण भक्त कवियों में तुलसीदास अपना सर्वोच्च स्थान रखते हैं। तो देखिए रामानंद के जो दोष आगे धाराएं हुई, पहले राम भक्ति जहाँ से निकली उसको आगे जो उनके शिष्य थे उन्होंने अलग अलग तरीके से उनके पल्लवित किया है, चलाया एक तरीके से, है ना। तो जो आपके निर्गुण थे वो कौन थे? कबीर उसमें प्रमुख थे, जबकि सगुण में किसको माना जाता है? ये थे तुलसी। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए, तुलसी के पूर्व लगभग तीन राम भक्त कवि हो चुके हैं। यहाँ पर हम तुलसी को इसलिए रख रहे हैं क्योंकि तुलसी जो है वो प्रमुखता से राम भक्त कवियों में जो सगुण कवि हैं उनमें अपना स्थान रखते हैं, इसलिए तुलसी को यहाँ पर रखा गया है कि तुलसी से पहले जो राम भक्त कवि हैं वो और भी हो चुके हैं, जिनमें विष्णुदास का नाम उल्लेखनीय है और साथ ही साथ अग्रदास और ईश्वरदास भी बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान अपना रखते हैं। तो ये जो तीन नाम हैं ये भी तुलसीदास से पहले कई बार पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि परीक्षा में UGC NET की परीक्षा में प्रश्न बनने की संभावना यहाँ से रहती है। और इकाई दो बेहद महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ पर सारी चीज़ें ही समाहित हो जाती हैं, आपके हिंदी साहित्य के इतिहास से लेकर के आपकी जो गद्य विधाएं हैं अलग-अलग, उन सब से रिलेटेड यहाँ पर प्रश्न बनता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, रामानंद के बारह शिष्यों में अनंतानंद के शिष्य कृष्णदास पहारी ने सर्वप्रथम गलता अजमेर में रामानंद संप्रदाय की गद्दी स्थापित की और इसके उपरांत अजमेर के राजा पृथ्वीराज उनके शिष्य बन गए और इसके अलावा पहारी के दो प्रसिद्ध शिष्य हुए अग्रदास और कीलादास। तो इनका क्रम भी आपने याद रखना है कि सबसे पहले कौन थे, रामानंद थे। ठीक है, रामानंद के बारह शिष्य हुए हैं, अलग अलग उनके नाम हैं। शुक्ल ने अलग माने हैं, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने अलग माने हैं, जबकि हजारी प्रसाद द्विवेदी ने अलग अलग माने हैं। हालांकि कुछ एक को उन्होंने जगह दी है, कुछ एक को अपने हिसाब से निकाल दिया है। अनंतानंद को हजारी प्रसाद द्विवेदी ने स्थान नहीं दिया है उन बारह शिष्यों में, जबकि जो रामकुमार वर्मा है और आचार्य शुक्ल हैं, देखिए उन्होंने अनंतानंद को रखा है। ठीक है, तो ये कहते हैं कि जो रामानंद के बारह शिष्य थे उनमें जो अनंतानंद थे उनके शिष्य हुए आगे कृष्णदास पहारी। तो सबसे पहले उन्होंने क्या किया, अजमेर में रामानंद संप्रदाय की गद्दी स्थापित की। ठीक है, इसके उपरांत अजमेर के राजा पृथ्वीराज उनके शिष्य बन गए और फिर पहारी के आगे दो और प्रसिद्ध शिष्य हुए अग्रदास और कीलादास। तो ये हो गई प्रमुख बात कि किस तरीके से आपका जो है ये राम भक्ति चली एक तरीके से। ठीक है ना। अब देखिए प्रमुख रामभक्त कवियों का संक्षिप्त परिचय। तो अब जान लेते हैं कि कौन-कौन से प्रमुख जो ऐसे रामभक्त कवि हैं जिन्होंने राम भक्ति को आगे बढ़ाया या भक्तिकालीन साहित्य, हिंदी साहित्य को प्रदान किया। ठीक है, सबसे पहले आते हैं इसमें देखिए विष्णुदास। ये ग्वालियर के राजा डुंगरेंद्र के राजकवि थे। कहा जाता है कि छिथाई वार्ता के जो रचनाकार नारायण दास हैं ये इन्हीं के पुत्र थे। तो देखिए छिथाई वार्ता किसकी रचना है, नारायण दास की है, और कब लिखी गई है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट है देखिए नागरी प्रचारिणी सभा की रिपोर्ट के अनुसार इनके कई ग्रंथ ग्रंथों का उल्लेख मिलता है जिनमें रामकथा के संबंध में उनकी केवल एक पुस्तक उपलब्ध है। हालांकि इन्होंने पाँच छः इनकी जो रचनाएं हैं नागरी प्रचारिणी सभा जो काशी है उसकी रिपोर्ट के अनुसार माना यह गया है कि उतना उल्लेख मिलता है कि इतनी पुस्तक इन्होंने लिखी है, जिनमें क्या है रामकथा के संबंध में बहुत कम रचनाएं हैं, सिर्फ एक रचना उपलब्ध होती है जिसका नाम है देखिए रामायण कथा। क्या नाम है उसका? रामायण कथा। और डॉक्टर बच्चन सिंह मानते हैं कि राम कथा संबंधी यह हिंदी का प्रथम प्रबंध काव्य है। हालांकि मानते इसको क्या है कि राम कथा का यह क्या है, प्रथम प्रबंध काव्य है। ये बात किसने कही है? डॉक्टर बच्चन सिंह ने कही है। पृष्ठ संख्या एक सौ उनतालीस, हिंदी साहित्य का जो दूसरा इतिहास है उसमें इन्होंने इस चीज़ को कहा है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नागरी प्रचारणी सभा की रिपोर्टों के अनुसार विष्णुदास के प्राप्त ग्रंथ कौन कौन से हैं वो हम देख लेते हैं। तो देखिए, इसमें सबसे पहले था महाभारत कथा, रुक्मिणी मंगल, स्वर्गारोहण, स्वर्गारोहण पर्व, स्नेहलीला, रामायण कथा इत्यादि। तो ये कुछ एक इनके जो महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं वो जो नागरिक प्रचारणी सभा की रिपोर्ट के अनुसार क्या हैं, उपलब्ध हैं। ठीक है, तो ये तो बात होगी विष्णुदास के बारे में कि कौन थे विष्णुदास। ठीक है, अब हम देख लेते हैं आगे, देखिए अब ईश्वरदास। तो ईश्वरदास सिकंदर लोदी के समय में विद्यमान थे। हालांकि ईश्वरदास के जो इनका वर्णन है वो कहाँ पर भी मिल जाता हमें, जो सत्यवती कथा इनकी जो प्रमुख प्रेमाख्यानक कृति है, देखिए ये जब हम सूफी काव्यधारा के अंतर्गत पढ़ रहे थे तो यहाँ पर हमने अच्छे तरीके से उसको discuss कर लिया था। लेकिन इन्होंने राम भक्ति की भी कुछ एक रचनाएं रची हैं जिनमें से प्रमुख हैं देखिए तीन मानी जाती हैं, भरत मिलाप, अंगद पैज और राम जन्म। तो ये तीन क्या है इनकी प्रमुख रचना है। इनमें से जो दो रचनाएं हैं भरत मिलाप और अंगद पैज, इनसे ही इनको राम भक्ति काव्य धारा के अंतर्गत रखा जाता है और यही इनकी प्रसिद्धि का आधार है। और भरत मिलाप में इन्होंने भरत के जो राम के प्रति प्रेम को जो एक तरीके से क्या किया है, वर्णित किया है। और अंगद पैज में अंगद के जो पैर एक तरीके से वो बिल्कुल सटा के वहाँ रखते थे, उसकी वीरता का वर्णन इसमें मिलता है अंगद पैज में। तो यहाँ से ही इनको ख्याति मिली है राम भक्ति काव्यधारा के कवियों में। ठीक है, तो ये तो होगी ईश्वरदास के बारे में बात। इनके बारे में कुछ ज़्यादा जानकारी नहीं है, दो रचनाएं आपने याद रखनी है इनकी, भरत मिलाप और अंगद पैज। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार परीक्षा में इनको पूछा जाता है कि ये किसकी कृतियां हैं और किसके अंतर्गत ये आती हैं, तो यह राम काव्यधारा के अंतर्गत। नेक्स्ट देखिए अग्रदास। अग्रदास ये लगभग पंद्रह सौ छप्पन के आसपास विद्यमान थे और कृष्णदास पयाहारी इनके गुरु थे। पहले भी हमने ये बात discuss कर ली थी कि कृष्णदास पयाहारी के कौन कौन से दो शिष्य हुए हैं, अग्रदास और कीलादास। ठीक है, राम भक्ति में रसिक भाव का समावेश अधिक रूप से इन्होंने ही किया और इसीलिए इनको रसिक संप्रदाय का प्रवर्तक भी माना जाता है। ठीक है, अग्रदास को रसिक संप्रदाय का प्रवर्तक माना जाता है। गुरु के अवसान के बाद अग्रदास ने रेवास में अपनी अलग अलग गद्दी स्थापित कर दी। तो देखिए इनके जो गुरु की गद्दी थी वो कहाँ पर थी, गलता में थी। लेकिन जब उनका देहावसान हो गया तो उसके बाद इन्होंने जो अपनी गद्दी स्थापित की वो कहाँ पर की, रेवास में स्थापित की। ठीक है, और अग्रदास के जो प्रमुख शिष्य थे देखिए उनमें नाभादास का नाम प्रमुखता से लिया जाता है। ठीक है, नाभादास इन्हें बाग बगीचों का प्रेमी कहते हैं। तो कई बार हो सकता है ये पंक्तियाँ पूछ ली जाए कि किसने जो आपके अग्रदास थे उनको बाग बगीचों का प्रेमी कहा है, तो वो है नाभादास जी ही।
फिर आता है देखिए अग्रदास की जो प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी हैं, तो ये इसमें हितोपदेश उपासना भावनी, अगर आप आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक देखेंगे तो वहाँ पर आपको हितोपदेश उपाखाना बावनी इस तरीके से ये नाम मिलेगा। अगली जो इनकी महत्वपूर्ण रचना है देखिए वो है ध्यान मंजरी, राम ध्यान मंजरी, कुंडलिया, अष्टयाम और रामाष्टायाम। तो ये चार पांच इनकी जो प्रमुख कृतियां हैं, इनके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी आपको होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो ये तो बात हो गई अग्रदास के बारे में। अब हम देख लेते हैं नाभादास के बारे में। ठीक है, तो नाभादास देखिए 1570 के आसपास ये विद्यमान थे। इनका जो उपनाम है ये नारायण दास है। ये किसने दिया था? डॉक्टर सॉरी जॉर्ज ग्रियर्सन ने इनको क्या दिया, नाम दिया था, नारायण दास। ठीक है, इनके गुरु अग्रदास हैं। देखिए पूरी की पूरी जो परंपरा है वो आपने याद रखनी है। रामानंद, रामानंद से अनंतानंद, अनंतानंद के आगे कौन हुए? कृष्णदास पयहारी, पयहारी के बाद जो उनके अगले शिष्य आए वो कौन थे? अग्रदास थे। अग्रदास के बाद नाभादास। ठीक है, इस तरीके से आपने इनका क्रम याद रख लेना है। ठीक है, तो नाभादास 1570, उपनाम नारायण दास और गुरु इनके अग्रदास। ठीक है, हिंदी में नाभादास को ही क्या माना जाता है कि ये भक्तमाल परंपरा के सूत्रधार हैं या स्रोता हैं एक तरीके से। ठीक है, इनसे ही क्या माना जाता है कि भक्तमाल परंपरा का प्रवर्तन हुआ है। भक्तमाल की रचना कब की थी इन्होंने? पंद्रह सौ छियानवे। हालांकि कुछ एक पुस्तक में आप देखेंगे कि पंद्रह सौ पचासी दिया गया है, तो वो एक तरीके से सही नहीं बैठता है। क्यों? क्योंकि पंद्रह सौ सत्तर में अगर इनका जन्म हुआ था तो पंद्रह सौ पचासी में ही इन्होंने इतनी बड़ी रचना कैसे रच डाली, ये अपने आप में एक प्रश्न खड़ा करता है। तो इसलिए जो डॉक्टर नगेंद्र मानते हैं कि पंद्रह सौ छियानवे जो है ये भक्तमाल का रचना काल है वो ज़्यादा सही बैठता है। हालांकि जो गोविंद पांडे और सरस्वती पांडे की पुस्तक है वहाँ पर इसका जो रचना काल है वो आपको पंद्रह सौ पचासी दिया हुआ मिलेगा। कई बार भक्तमाल जो है इससे पूछा जाता है या फिर यहाँ से प्रश्न इस तरीके से पूछा जाता है, देखिए इनमें से कौन रामभक्त कवि हैं कौन से नहीं हैं। तो जो जो भी प्रमुख रामभक्त कवि हैं वो मैं आपके बीच में रख दिया हूँ कि ये ये हैं, उनमें से हमने चार कर लिए हैं, चौथे आपके नाभादास जी भी हैं और भक्तमाल इनकी प्रमुख रचना है जिसमें राम की दिनचर्या के बारे में एक तरीके से बताया गया है। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए इसके ऊपर जो टीका लिखी गई है ये किसके द्वारा लिखी गई थी? प्रियदास ने लिखी थी रसबोधिनी शीर्षक से, है ना। कौन सी? भक्तमाल टीका की टीका किसने लिखी? प्रियदास ने, है ना। हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए तो आपको ये भी याद रख लेना है या फिर नोट डाउन कर लेना है। नेक्स्ट है देखिए केशवदास, जो कुछ लोग क्या कहते हैं जो केशवदास हैं ये किसके अंतर्गत आते हैं? रीतिकालीन आचार्यों के अंतर्गत या फिर रीतिकाल का प्रवर्तक इनको मानते हैं। जबकि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल है देखिए वो चिंतामणि त्रिपाठी को मानते हैं कि उनसे रीतिकाल का क्या हुआ है, शुरुआत हुई है, है ना। लेकिन कौन ऐसे विद्वान हैं जो मानते हैं कि केशवदास से रीतिकाल का प्रवर्तन हुआ है? तो वो है देखिए विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, डॉक्टर नगेंद्र और गणपति चंद्र गुप्त। तो ये वाली पंक्ति भी बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार परीक्षा में पूछी जाती है कि किसने केशव को रीतिकाल का प्रवर्तक माना है। तो तीन नाम इसमें प्रमुखता से लिए जाते हैं, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, डॉक्टर नगेंद्र और गणपति चंद्र गुप्त। ठीक है, केशव का जन्म भी हमें याद होना चाहिए, पंद्रह सौ पचपन और सोलह सौ सतारह, सोलह सौ सत्रह। ठीक है, तो ये दो चीज़ें हैं, इनको आपने याद रख लेना है। केशव के बारे में बहुत सारी चीज़ें हैं। उसके बाद इनकी रचनाओं को हम सबसे पहले देख लेते हैं कि जो प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं इनकी। देखिए इनकी जो प्रमुख रचना है वो है रसिक प्रिया, पंद्रह सौ इक्यानवे में इन्होंने इसको लिखा था। इसमें सोलह प्रभाव हैं। ठीक है, जैसे सर्ग होते हैं उसी तरीके से इसमें कितने प्रभाव हैं, सोलह प्रभाव हैं। इसमें श्रृंगार वर्णन है और आधार ग्रंथ जो माना जाता है वो माना जाता है रुद्र भट्ट का श्रृंगार तिलक। ठीक है, तो ये थोड़ी सी जानकारी है रसिक प्रिया के बारे में। इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं, कब रची गई थी, कई बार इनको सीक्वेंस में लगाने को कहा जाता है, तो आपने इस तरीके से इनको क्रम वाइज या इनकी विषय वस्तु क्या है वो याद रखना है। तो ये क्या है, रीति ग्रंथ है, ये भी हमें पता होना चाहिए इसके प्रकार के बारे में। नेक्स्ट है देखिए रामचंद्रिका। तो रामचंद्रिका बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है। ठीक है, और ये किस लिए इन्होंने कब लिखी थी, सोलह सौ एक में लिखी थी। और किसकी प्रतिस्पर्धा में लिखी थी, जो तुलसीदास का रामचरितमानस है देखिए उसकी प्रतिस्पर्धा में इन्होंने इन्होंने इसको रचा था, वो भी सिर्फ एक रात में, ऐसा कहा जाता है। ठीक है, लेकिन रामचंद्रिका की प्रतिस्पर्धा में एक और रचना रची गई है, वो गुमान कवि के द्वारा, कौन सी, कृष्ण चंद्रिका। ठीक है, इसको भी आपने याद रख लेना है कि कृष्ण चंद्रिका किसकी प्रतिस्पर्धा में लिखी गई थी बाद में, रामचंद्रिका की प्रतिस्पर्धा में। ठीक है, नेक्स्ट देखिए प्रकार। तो रामचंद्रिका का जो प्रकार है वो है प्रबंध काव्य। पहला आपका रीति ग्रंथ था रसिक प्रिया। अब रामचंद्रिका जो है देखिए वो क्या है, वो है प्रबंध काव्य। इसका विषय क्या है, राम के चरित्र पर ही ये आधारित है और इसी से आचार्य जो केशव हैं उनको अत्यधिक प्रसिद्धि मिली है। ठीक है, इसमें कितने प्रकाश हैं देखिए, उनतालीस प्रकाश हैं और इसको छंदों का अजायब घर कहा है डॉक्टर रामस्वरूप चतुर्वेदी ने हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास। ठीक है, इसमें इन्होंने इसको क्या कहा है कि ये छंदों का अजायब घर है। कई बार ये वाली पंक्ति भी, ये वाला प्रश्न भी पूछा जाता है कि किसने रामचंद्रिका को छंदों का अजायब घर कहा है। ठीक है, नेक्स्ट है इनकी जो प्रमुख रचना वो है कवि प्रिया। तो कवि प्रिया में सोलह सौ सॉरी सोलह सौ एक में इसको लिखा गया था और सोलह प्रकाश हैं और ये इनका क्या है, अलंकार ग्रंथ है। ठीक है, रतन बावनी सोलह सौ सात में लिखा, तिरपन छंद और ये प्रबंध काव्य है। नेक्स्ट है देखिए वीर सिंह देवचरित सोलह सौ सात में, इसमें तैंतीस प्रकाश हैं और ये भी क्या है, प्रबंध काव्य है। विज्ञान गीता ये महत्वपूर्ण है, इसके बारे में पूछा जाता है कि इसका रचनाकाल कब है या कि ये किसकी रचना है, इसको भी आपने स्मरण रखना है कि ये केशव की ही है, सोलह सौ दस में लिखी गई थी। इसमें इक्कीस प्रभाव हैं और ये भी क्या है, प्रबंध काव्य है, है ना। फिर जहांगीर यश चंद्रिका, इसमें जहांगीर का वर्णन है और ये सोलह सौ बारह ईस्वी में लिखी है, ये भी क्या है, प्रबंध काव्य है।
तो ये थी आचार्य केशव की जो महत्वपूर्ण पंक्तियाँ, सॉरी महत्वपूर्ण रचनाएं थी, उनके बारे में हमने थोड़ी थोड़ी चीज़ें जानी कि क्या क्या हैं, कब इसको रचा गया है, कितने इसमें प्रकाश हैं, कौन सा इनका प्रबंध काव्य है, कौन सा रीति ग्रंथ है और कौन सा इनके जो अन्य ग्रंथ हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए केशव के संबंध में जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं वो क्या कहते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है, इससे रिलेटेड UGC NET की परीक्षा में अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं, है ना। तो देखिए केशव के संबंध में शुक्ल ये कहते हैं कि केशव को कवि हृदय नहीं मिला था, और ये पंक्ति बहुत ही महत्वपूर्ण है, अक्सर आप देखेंगे कि परीक्षा में कहीं ना कहीं इसको पूछा गया है। उनमें वह सहृदयता और भावुकता न थी जो एक कवि में होनी चाहिए। ठीक है, तो इसीलिए उनको क्या कहा था, वो कठिन काव्य का प्रेत मानते हैं। कौन? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। शुक्ल ने केशव के बारे में लगभग लगभग कोई सकारात्मक चीज़ नहीं कही है एक तरीके से, है ना। इन्होंने इनको क्या किया है, थोड़ा एक तरीके से कम आंका है। ठीक है, केशव उक्ति वैचित्र्य और शब्द क्रीड़ा के प्रेमी थे। जीवन के नाना गंभीर और मार्मिक पक्षों पर उनकी दृष्टि नहीं थी। तो ये बात भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं। अगला जो कथन है शुक्ल का, देखिए केशव के संबंध में, वो ये कहते हैं कि प्रबंध काव्य रचना के योग्य न तो केशव में अनुभूति ही थी न शक्ति। परंपरा से चले आते हुए कुछ नियत विषयों के फुटकल वर्णन ही अलंकारों की भरमार के साथ वे करना मानते थे। तो देखिए प्रबंध काव्य रचना के योग्य हुए केशव को नहीं मानते थे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। तो इसी के संबंध में जो प्रबंध काव्य रचना के संबंध में ही डॉक्टर नगेंद्र देखिए आगे क्या कहते हैं, जो अन्य विद्वान हैं वो कहते हैं, देखिए सबसे पहले नगेंद्र हैं, वो कहते हैं कि प्रबंध कौशल के लिए आवश्यक मार्मिक प्रसंगों की पहचान का केशव में क्या था, अभाव था। मतलब जो चीज़ कौन कह रहे थे, जो चीज़ आचार्य रामचंद्र शुक्ल कह रहे थे वही चीज़ हिंदी साहित्य के इतिहास जो डॉक्टर नगेंद्र का है, है ना, उसमें उन्होंने ये बात कही है कि, कि प्रबंध कौशल के लिए जो आवश्यक जो मार्मिक प्रसंग चाहिए थे उसमें केशव को, केशव में उन चीज़ों का क्या है, अभाव है। ठीक है ना। तो नेक्स्ट देखिए विश्वनाथ त्रिपाठी क्या कहते हैं, इन्होंने बात कही है कि केशव महत्वपूर्ण हैं, हालांकि उनमें वो चीज़ें नहीं हैं, लेकिन फिर भी किन चीज़ों को लेकर के उनका महत्व है ये बताने की कोशिश विश्वनाथ त्रिपाठी करते हैं। ये कहते हैं कि केशव का महत्व इस बात में है कि उन्होंने पहली बार संस्कृत साहित्य शास्त्र में निरूपित काव्यांगों पर हिंदी में विचार किया। और यही बात आप देखेंगे कि बच्चन सिंह भी मानते हैं कि जब कोई भी व्यक्ति साहित्य शास्त्र के ऊपर नहीं लिख रहा था तब आचार्य केशव ने ही क्या की एक तरीके से जहमत उठाई थी लिखने की। ठीक है ना, केशव का महत्व इसलिए ये मानते हैं। नेक्स्ट देखिए डॉक्टर बच्चन सिंह वो लिखते हैं कि वे संस्कृत के पंडित थे, क्लासिक पंडित। यही कारण है कि अपने ग्रंथों के लिए उन्होंने क्लासिक साहित्य शास्त्रों का सहारा लिया। तो ये बात कौन कहते हैं, डॉक्टर बच्चन सिंह कहते हैं। तो ये थे जो प्रमुख कथन आचार्य केशव के बारे में कि कौन विद्वान इनको क्या मानता है, क्या कहता है इनके संबंध में। बहुत ही महत्वपूर्ण है केशव और बहुत ही कॉन्ट्राडिक्टरी एक तरीके से, है ना। तो इनको समझना, इनको पढ़ना, इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं उनको भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये परीक्षा से परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, अब आते हैं कि केशव के लिए जो प्रमुख चीज़ें हैं, देखिए वो कौन क्या कहता है। इनको कोर्ट का कवि कहा है विजयपाल सिंह ने, है ना। तो कोर्ट का कवि इनको विजयपाल सिंह कहते हैं, जबकि कठिन काव्य का प्रेत आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं और उड़गन केशवदास ये नाम दिया है नाभादास जी ने। तो ये थी जो प्रमुख चीज़ें आचार्य केशव के बारे में। और आज लगभग हमने पाँच या छः कवियों के बारे में पढ़ा जो आपके राम भक्ति के अंतर्गत आते हैं। इसके अलावा अन्य जो राम भक्त कवि हैं और जो Pramukh rambhakt kavi तुलसीदास जी हैं, सगुण भक्त कवि, उनके बारे में हम अपने आने वाले लेक्चर में पढ़ेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो आज का तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ नहीं जुड़े हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक के ऊपर क्लिक करके सीधा हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।